आपको बताने वाला हूँ सकटा योगा के बारे में यानि इसको हम ऐसे जान सकते हैं कि जैसे संकट परिशानी तो सकटा योगा जो है वो हमारे बर्श आट में कब बनता है और सकटा का मतलब क्या होता है सक्टम को हम संस्कित भासा में अगर समझने की कोशिश करें तो सक्टम का मतलब होता है वील यानि पहिया जैसे पहिया घुमता है कभी उपर कभी नीचे कभी उपर कभी नीचे तो इंसान का जीवन भी ऐसे ही चलता है कभी उपर कभी नीचे कभी उपर कभी नीचे सक्टा योगा को हम कैसे समझ सकते हैं उसको मैं अभी आपको बताने वाला हूँ लेकिन किसी के बर्ष आठ में अगर सक्टा योगा बनता है तो ऐसे इंसान को जीवन में बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है कई बार उसके जो दोस्तियार हैं वो उसको धुका देते हैं कई बार उसको एज जगा से दूसी जगा, दूसी जगा से तीसरी जगा, तीसरी जगा से चौथी जगा, चौथी जगा से पाच्वी जगा ऐसे उसको बार बार जाना पड़ सकता है कोई भी बिजनिस अगर आप करते हो तो बाट में बिजनिस को चेंज करना पड़ सकता है कहीं पर आपने पैसा इंवेस्ट किया पैसा आपका वरबाद हो गया फिर आपने कहीं से पैसा आरेंज गिया फिर अपना बिजनिस द्वारे से स्टार्ट किया और सक्टा योगा में लोग भाग भी आपकी कम मदद करते हैं और जीवन जो है वो पहीये के समान हो जाता है कभी उपर तो कभी नीचे तो समझने की कोशिश करते हैं कि सक्टा योगा हमारे बर्चार्ट में कैसे बनता है और इसका क्या impact हमारी life में पढ़ता है सक्ता योगा को अगर हमें जानना है तो हमें इसमें Moon और Jupiter की placement को देखना है Moon आपके Jupiter से जहां भी Jupiter की placement होती है Moon अगर उससे 6 तवे, 8 तवे या 12 तवे आता है आपके लगन चार्ट में, Moon चार्ट में, चले चार्ट में, किसी भी चार्ट में तो आपके बर चार्ट में सक्ता योगा बन जाता है गुरू को जैसे हम जानते हैं कि गुरू का संबंद wisdom से है, ज्यान से है Moon हमारा मन, हमारा mind, हमारा emotion जब इनका angle आपस में match नहीं करता तो इनसान की जो बुद्धी है, वो बीच-बीच में खराग हो जाती है जो भी आप decision ले रहे हैं, उसमें आगे चलके कुछ ना कुछ loss हो जाता है और कई बार इनसान ऐसे योग में जान बूज के भी loss करवाता है कई बार गलत decision लेने के चक्कर में आपको नुकसान भी होते हैं लोग आपको धोका भी देते हैं और आप भी लोगों को कई बार धोका देते हो क्योंकि आपके जो पष्तिती है वो आईसी बन जाती है तो समझने की कोशिज करते हैं कि सक्टा योगा कैसे हमारे बर्च आट में बनता है और कैसे हम इसको समझ सकते हैं example के तोर पर जुपिटर आपके बर्च आट में मान लेते हैं कि third house में है Jupiter की placement यहाँ पर है अब Jupiter से अगर हम गिनना शुरू करते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 अगर Moon की placement यहाँ पर होती है 7, 8 अगर Moon की placement यहाँ पर होती है 9, 10, 11, 12 अगर Moon की placement यहाँ पर होती है तो आपके chart में सक्टा योग बन जाता है मून अगर आपका यहाँ पर है मून अगर आपका यहाँ पर है तो ऐसे मून से आपके बर चार्ट में सक्टा योग नहीं बनता है लेकिन अगर जुपिटर यहाँ पर है तब आपके चार्ट में सक्टा योग बन गया क्योंकि मून जुपिटर से 12 अवे है और मून अगर यहाँ पर प्लेस्ट है जुपिटर यहाँ पर है तब भी आपके चार्ट में सक्टा योग बन गया क्योंकि मून जुपिटर से 6 अवे है Moon अगर आपका यहां पर है, Jupiter यहां पर है तब भी आपके चार्ट में सक्टा योगा बन जाता है यानि Jupiter की placement आपके बर चार्ट में कहीं भी हो Moon अगर उससे 6 तवे, 8 तवे, 12 तवे होता है 12 तवे मतलब अगर Jupiter यहां पर है तो Moon यहां पर है, Jupiter यहां पर है तो मून यहाँ पर है तो आपके चार्ट में सक्ता योग बन जाता है ऐसे में आप जो भी डिजनल लेते हैं उससे कई बार मुसान होता है और जीवन में सफलता मिलती है अगर और योग आपको सपूर्ट कर देते हैं लेकिन काफी महनत करने के बाद काफी स्ट्रगल करने के बाद आप जीवन में संस्ट्रगल बैठ जाते हैं जैसे मानलो कि के तु यहाँ पर बेठ गया या केतू का एशपक सद्रगल पढ़ रहा है तो चक्ता योगा जो है उसका आसर कही गुंणा ज़ादा बढ़ जाता है और इसमें आपको और ज्यादा नुकसान हो सकता है तो गाइज आप मैंने आपको बताया सक्टा योग के बारे में कि आपके बर शाट में सक्टा योग कैसे बनता है कब बनता है अगर आप भी जाना चाहते हैं किसी ऐसे योग के बारे में तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप हमसे बात झाल झाल